असलाम अलेकुम स्टूडर्ट्स कैसे आप लोग आज का मारा टॉपिक है चैप्टर नमबर थाइटीन करंट एलेक्रिसिटी फ्रों सेकंड यर फिजिक्स उसका नाम है जी करंट थूआ मेटैलिक कंड़क्टर करंट थूआ मेटैलिक कंड़क्टर के थूँ करंट कैसे फ्लो करता है इसके अंदर गोर करें तो तीन चीज़ें आ रही हैं करंट मेटैलिक कंड़क्टर आपने पड़ा था फ्लो अफ चार्जिस तो वह पूरी वीडियो इतर में पीन कर रहा हूं आपको नजर आ रही होगी आप देख सक थे थे कंड़क्टर कर दो चीज़े पड़ेए कन अनुर्ण घ्राइस चीज beliefs जो jealow करती यह तहरा मतलब है किसको आपको बाःव कर श्रद को यनि के इदर में और राकिट में लिग देता हूं 40 और कर करती है कि to pass from it, to pass through it yea from it, अधिक है? और Metallic, Metallic है कि मेरे पस जो conductor होती है वह काफी čीज होती है लेकिन इन सबसे अच्छी जो चीज हाना है इसको हम इधर नाम देते हैं मैटल्स के हैं अब आगे इसको आगे कंटीन्यू करते हैं हमारे पास जो मैटल्स होती है उनके अंदर जो आख़ी शيल केgame यानिके जएमोंके बोलते हैं वोर्केमेय खिमितो शो Kerry नहीं करों तो फिर फ्री होते हैं, जैसे कि इधर मैं बनाता हूं, और आपको अभी डिटेल में समझाता हूं यह फर्स का लो कोई भी मैटल है, और यह उसका कोई भी मैंने एक टुकडा ले लिए है ठीक हो गया भाई, इसके अंदर होंगे अटम्स, ठीक है काफी अटम्स होंगे और काफी इसके अंदर अटम्स होंगे तो जाहिर सी बतले लेक्टों्स होंगे लेकिन यह जो मैटल है इसके अटम्स कुछ यू होते हैं यानि कि बड़े atoms होते हैं और यह metal किसी temperature में है जैसे इस वाग इस room में कोई temperature है तो इस temperature के उपर यह पढ़ी है इस temperature का मतलब है कि हम इसे क्या प्रवाइड कर रहे हैं continuously thermal energy वो हम नहीं प्रवाइड कर रहे हैं आपके atmosphere प्रवाइड कर रही है कि इस atmosphere में कुछ ना कुछ temperature है जिसके बाद इसको कुछ ना कुछ आप thermal energy प्रवाइड कर रहे हैं तो इसके इस item को मिल रही है तो सारे items को मिल रही है अब इसके आखरी shell के अंदर जो electrons होते हैं हम उन्हें बोलते हैं कौन से electrons वैलेंस एलेक्ट्रों तूंके आखरी shell का नाम है वैलेंस शेल और इसके अंदर जो electrons है हम उन्हें बोलते हैं वैलेंस एलेक्ट्रों अभी भाई यह जो एलेक्ट्रों है यह ग्रीन वाला यह है भाउन्ड ठीक है बाउंड फोर्म में पड़ा हुआ अब क्या होता है कि यह थर्मल एनर्जी को लेता है और थर्मल एनर्जी को लेने के बाद यह सैक्स Always हो जाता है और XC होने के बाद यह अपने इचम को छोड़ कर देती है और यह एटम इसको छोड़ कर इदर से रफू चकर हो जाता है और भाई रफू चकर होने के बाद बाहर चला जाता है और बाहर जाकर इदर बैठ जाता है लागी इसमें चला जाता है इस एटम से दूर चला जाता है और फिर चूंकर यह बाउंड नहीं है यह अखानी हो जाती है यह पूरे के साथ यह होता है कि सारे सारेXT शोडने के बाद किया हो जाते हैं रूपर हैं इस मैटल से पार नहीं सकत है तो वो क्या करते हैं, इस मैटल के अंदर किदर घूमना शुरू कर देते हैं यह जो ब्लैक ब्लैक में लाइने बना रहा हैं य मतलब है यह वारा करना शुरू कर देते हैं चुक्कि यह free होते हैं और कोई भी एलेक्टरॉन किसी पार्टिकली एटम का मलकियत नहीं होती, मतलब उसके साथ नहीं जुड़ा होता इसका तालुक पता नहीं कोंसे के साथ, इसलिए हम यह नहीं कहेंगा कि यह किसी भी एटम के साथ लिंक केदा है, यह जाद है, फ्री है अब जब यह भाई मेरे यह फ्री है, तो यह हमारे पास इस एटम का हिसा नहीं होता बट यह अब इस पूरे स्ट्रक्चर को छोड़ भी नहीं सकता, इस पूरे स्ट्रक्चर को हम नाम देते होते हैं, इदर इस पूरे structure को हम बोलते होते हैं lattice अब वो इस पूरे structure से निकल नहीं सकता इसका मतलब है कि वो जो free electron अच्छा अब यह जो free electron होना इस lattice में घूमता रहता है जब यह पूरी lattice में अवारा गर्दी करता है तो वो हम कहते हैं कि यह free electron हो और इस lattice के अंदर ही पड़ा होगा अब यह जो energy heat energy जो thermal energy मिल रही है यह सिर्फ electrons को नहीं मिल रही होती है यह thermal energy इस atoms को भी मिल रही होती है इन atoms की भी energy बढ़ जाती है कि यह free electron है यह move कर रहा है तो अभी आपको पता होगा कि एक moving body यह moving object है कोई भी चीज moving body कौन जी energy होती है भाई kinetic energy और यह kinetic energy कहां से आती है यह kinetic energy क्योंकर जब यह अजाद हो गया तो फिर भी तो room का temperature है फिर भी तो energy मिल रही है thermal energy मिल रही है वो thermal energy इसकी बन जाती है kinetic और आपको याद हो तो जो kinetic energy होती होती है उसका formula क्यों होता है half mb scale तो अब यह अजाद होने से पहले bound था ठीक है लेकिन बाद में जब यह अजाद होती है movement करनी शुरू कर रहा है यानिकि इसकी कुछ ना कुछ विलोस्टी बनी तो kinetic energy डिरेक्ट विलोस्टी से लिंक कर रही है इसका मतलब है कि यह जब इसके अंदर मूव कर रहा है तो यह एक random velocity से मूव करता है तो इनकी velocity कैसे होती है random velocity किसी के में भी कुछ जादा हो किसी की काम हो तो फिर हम इसको नाम दे देते हैं कौन सी velocity average को किसकी में से मिली thermal velocity तो यह average thermal velocity से पूरे structure में मूव करता है यह ऐसे ही मूव करता है जैसे कि gas के molecules इनर्जी ले लेती है atmosphere से thermal energy और पूरे के पूरे cylinder में अवारागर्दी करते है इनकी जितनी भी energy है इनकी जो पूरी energy means कि इनर्जी जो है वह असल में velocity है तो इनकी जितनी भी velocity है वह किसपे depend करती है velocity depends upon upon temperature तो इनकी सारी की सारी लोश्टी इस पूरे कर रही होती है temperature ठीक हो गया यह था आपका पहला paragraph अब next paragraph की तरफ चलते है अब हम क्या करते है कि हम इसी metallic conductor को देखते है अब हम क्या करते है कि जो आपके पास metallic conductor है इसको बड़े धिहान से अबजार्फ करते है और इसके electron को अबजार्फ करते है और देखते है कि यह कर क्या रहे है तो यह आपके पास भी आटम है यानिके यह जो आपके पास atom बाकी बच्चाता है अपने बाकी electron यानिके बच्चों के साथ वो इदर भई अपनी फिक्स पोजिशन पर बैठा हुआ है यानिके lattice के structure को maintain बच्चा हुआ है इसके अंदर आपको यह भी पता है कि जो electrons है वो रैंडम मोशन कर रहे हैं जिनका नाम हमने रखा भी फ्री Electrons है ठीक हावारागर्दी वाले अब होगा क्या कि अगर हम इसका कोई भी cross-sectional area ले ले लेते हैं यानि कि कोई भी दरम्यान से इलाका देख लेते हैं और यह इसलिए लिए अपनी निशानी के लिए कि मैं यहां से जा रहा हूँ यह इदर से जा रहा हूँ यह इदर से यानिका reference point तो अगर हम देखे हैं तो इसके इलाके के cross-sectional area के इस side पर और उस side पर जब हमने देखा तो हमें यह नजर आया कि भाई 10 electron इदर जा रहे हैं 10 electron net इदर जा रहे हैं यानि कि जितने left से right जाते हैं उतने right से left इस side पर जाते हैं इन सबकी तदा जो इस side वालों के और इस side वालों की बराबर है but सबकी direction opposite है अब आपको तो यह लगना चाहिए कि भाई यह जो electrons है यह charge है और if charge moves in if charge moves यानि कि flows इसको मैं लिख लेता हूँ इदर then current is produced हमें यही पता है कि flow of charge is called current तो इसका मतलब है यहां पर current बनना चाहिए लेकिन भाई नहीं रहा हूँ क्यों नहीं बनना भाई उसकी वज़ा यहीं पर ही है कि हमें लगता था कि अगर यह metal का टुकड़ा है यह पूरा तो इसके अंदर electron thermal energy की वज़ा से move कर रहे हैं और moving electron current बना रहा है कि चार्ज है तो इसको अगर मैं बलब लगाँ तो बलब चलना चाहिए लेकिन बलब नहीं चलता उसकी वज़ा यहां पर है कि इदर और इदर current की value same होती है बाद direction opposite होती है तो हम कहते है no net current flows के net current जो flow करता है वो होता ही नहीं कि net current बनेगा अब वो कब बनेगा कि हम इसको लगाते हैं कोई ना कोई source of EMF यानि के potential का difference अपलाई करते हैं तो अब हम ऐसे connect करते हैं कि अगर हम इसी conductor को एक potential का difference apply करते हैं तो भाई क्या scene बनेगा तो भाई मेरे यह तो positive है यह तो भाई अपनी जगह से हीली नहीं सकते है बस mean position पर vibratory motion कर सकते हैं ठीक है काफी जाद होंगे बस मैं थोड़े से बना रहा हूँ तो इधर electrons है अब जब आप इन्हें connect करते हो किसी source of EMF के साथ sorry यानि के potential EMF को हम आगे पढ़ेंगे अभी हम इसे potential difference कहते हैं तो जहां पर जब यह potential difference लगेगा तो इसका मतले पता क्या बनेगा इसकी एक साइड हाइर पर इसका potential है V और दूसरी साइड पर है lower इसका potential है zero hold तो क्या होगा higher minus zero answer will be zero तो इसका मतले यहां पर मैंने potential difference V apply किया है जो एक साइड पर positive और दूसरे साइड पर negative यह साइड highly positive और यह साइड highly negative हो जाती है यानिके वह lower potential होता हो यह higher अब इसके अंदर है electrons अब scene कुछ यह बनेगा कि जब यह apply होगा तो इस conductor के अंदर positive से negative की direction की तरफ एक electric field establish हो जाती है यानिके हमने जो पिछले chapter में बढ़ा था कि positive से negative direction में एक electric field line बन जाती है एक electric field बन जाती है अब मुझे बताओ इसके अंदर electrons है जो यह electrons ऐसे randomly move कर रहे हैं अब वो देखेंगे या इतर positive और positive की तरफ और attract होने शुरू हो जाएग और negative से repel तो वो सारे के सारे आप move करेंगे एक ही direction के अंदर ठीक है यह black वाले आपके electrons है यह free electrons यह अब सारे के सारे तकरीबर एक ही positive की तरफ attract होना शुरू हो जाएगे और एक positive direction की तरफ move करना शुरू कर देंगे लेकिन अगर आप गौर करो तो फील्ड इस तरफ ती यह इस तरफ जा रहा तो मैं यह कहूंगा कि यह इस direction में move कर रहा है इस direction का नाम क्या है negative of e यानि कि यह negative e की direction में movement शुरू कर देंगे अच्छा अब आपको के सार्थ जब यह move करेंगे तो पहले इनकी जो भी थी velocity रैंडम ली जो भी थी यह जैसे इसके क्रीब आते जाएंगे इनकी velocity तो बढ़नी चाहिए यानि कि इनके अंदर क्या बढ़नी चाहिए एक net acceleration अब इसकी वज़ा कि यह हम पर net acceleration ही बनेगी बलकि इनकी velocity तकरीबन यूनिफॉर्म रहरी होती है अगर निकाले तो इनकी जो विलॉस्टी तो यूनिफॉर्म रहरी होती है जब यह potential apply होगा तो इसने एक चीज़ को higher लेजना एक lower इसके वह चीज़ उपर से जैसे मैं कहू जैसे मैं कहता हूं कि यह दो डब्बे पड़े और इनके अंदर यह pipe connect है तो आप देखोगे कि इन डब्बों में जो भी पानी हो इधर से इधर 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 flow नहीं करेगा लेकिन जब अगर मैं इनके रमान में potential का difference create कर दो एक डब्बे को इधर ले जाओ एक डब्बे को तो आप अगर आप देखोगे तो आप इधर से इधर पानी फ्लो करना शुल गए यानिके बैटरी लेकिन आप देखोगे कि पानी की स्पीड आइसा इसा उपर से मीच आथ तो बढ़ेगी इधर नहीं बढ़ेगी इधर बढ़नी तो चाहिए थी क्योंकि एक्सलेट हो रह लेक्टरॉन उदर से चलता हुआ रहा है तो इसके पास काइनेटिक इनरजी ये रस्ते में पहले ये था कि ये इस तरह चल रहा था कि ये एक रोड है इसके ओपर ये ट्रैफिक वाली गाड़ी आपके पास अपनी मर्श थी कि आपके पास मोड़साकल था आप जैसे दिल क यह से पसक्ता है यह अब लेकिन अब मजबूर है जलाए है कि मजए nervous आहारी एंप एंप क्लिएधिय कर करें से तो अपकी जो energy थुर और आपके इनर्जी में चलो हो जे किनेटिक इनर्जी का मेरे भाई फार्मूला क्या है यानि किनेटिक इनर्जी देखा जाया तो विलोस्टी पिडिपेंड करते हैं तो इनकी विलोस्टी गेन नहीं हो रही होती क्योंकि वो तो काम होनी शुरू होगी इनर्जी डिलिवर होनी शुरू होगी इनकी विलॉस्टी टकरे मार मार के यूनिफॉर्म स्पीड पर पहुंच जाते हैं जिसको हम इधर नाम देते हैं Drift Velocity यानि कि ये एक Uniform Speed से Move करना शुरू कर देते हैं जो के इसका नाम है Drift Velocity सही हो गया अब जब ये Drift Velocity से Move कर रहे होते हैं तो इनकी जो Velocity की Value है जो हमने Calculate की वो हमें पता लगा कि जो Drift Velocity है वो कितने के बराबर होती है वो बराबर होती है 10 की Power माइनस 3 मीटर पर सेकंड यानि के 10 की Power माइनस 3 मीटर पर सेकंड बराबर होगा 0.01 मीटर पर सेकंड जब के इनकी वो Velocity जो पहले थी बगार इसको लगाए जनका नाम था मरपस Thermal Velocity अगर आप उन्हें देखो तो वो है Several 100 किलो मीटर पर सेकंड यानिके किलो मीटर से 0.001 मीटर पर सेकंड पर आकर टिक जाती है इतनी काम हो जाती है Velocity लेकिन यह तकरीबन कॉंस्टेंट होती है तो अब अगर यह Velocity इतनी काम होई तो इसका मदब़ इनर्जी आटम्स को दिलिवर हो जाती है इस जगह यह इस तरह स्विच लगा देता हूं तो आपको किसर जैसे मैं स्विच को क्लोस करता हूं तो 40 क्रण्ट शुरू हो एता है उपन करता हूं तो बंद उजाता है लेकिन आपको किसर फॉलocity तो एतनी कम है तो इसको तो इसससा इससा नहीं चलके जाना चाहे लेकिन जैसे आप switch को open करते हो तो आप इस electron को इधर जाने से रोक देते हो जिसके बाद पीछे वाला रूप जाता है पूरी train आपकी पूरी train की तरह यह डबे रूप जाते हैं लेकिन जैसे आप इसे दुबारा इधर connect करते हो switch को close करते हो तो अगला चलता है पीछे चलता है और पूरे circuit में दुबारा फिर स्मूथ करन फ्लो इता है इसका मतलब है कि ना तो बैटरी चार्ज दे रही है ना ही चार्ज ले रही है बैटरी सिरफ इसकी हरकत को continue करवाने का काम कर रही है same like your donkey pump जो आपके pump नहीं होता वो फवारे का जो pump होता है तो फवारे का जो pump होता है उसका काम है इस पानी को आठा कर वापस उपर पहनकरा है तो same battery का कर रही है इधर से पानी लाकर इसे वापस पहनकरी है means के battery यहां पर एक चीज़ को ओवे कर रही है जिसका नाम है law of conservation of charge के यहां पर charge का conservation charge की amount fix रहती है ना बढ़ती है ना भाई मेरे कम होती है तो यह वाले scenario के मताबिक electrons इस पूरे conductor में भूफ करते हैं ठीक हो गया यह था आपका second paragraph की खानी लास्ट paragraph जो है वो लुबे लुबाब है पूरी कहानी का तो इसको मैं read कर देता हूं साथ और इधर आपको बता भी देता हूं कि उसका मतलब क्या है लास्ट paragraph में वो हमें कहता है थास्वेन electric field is established जब एक electric field is established हो जाती है इनना conductor the electrons modify their random position यानिके random motion और अपनी random motion को modify कर लेते हैं और एक unique direction में motion शुरू कर देते हैं and drift slowly in opposite direction to the field तो आज साथ इसता field के opposite direction में drift यानिके drift velocity से चलना शुरू कर देते हैं in other words in addition to the violent thermal motion इनकी motion violent है, violent का मले बहुत तेज तो याद रखो speed कितनी है, several hundred, बहुत violent motion है acquire a constant drift velocity due to which net directed motion of charges take place along the wire and current begins to flow यहाँ पर main point है कि अगर आप देखें तो यहाँ पर net current zero था लेकिन अब जब यह सारे एक direction में जा रहा हैं, तो सारे के सारे चार्ज भी एक direction में flow करते हैं तो circuit के अंदर एक net value current की generate होना शुरू हो जाते हैं जिसको हम बोलते है steady current ठीक है steady current की नीचे उसने फिर राथ definition लिखी है steady current is established in a wire कब established होता है एक wire में जब एक constant potential difference को आप apply कर जाते हो किसी constant potential difference is applied across या maintained across the conductor या across it which generates electric electric field around the wire जो के इस पूरी wire में याँ आप ऐसे कहलो कि इस conductor के अंदर क्या generate करके बैठ जाता है एक electric field जिसके बाद opposite direction में charges slow करते हैं और current बनना शुरू हो जाता है यह था जी आपका आज का topic इसके अंदर कोई confusion है क्योंकि यह आपके जेहन में topic आसे छप जाना चाहिए क्योंकि आगे जब आप जाओगे जितने भी यहां जहां पर भी current पड़ो तो आपके जेहन में यह चीज़ लाजमी चलनी चाहिए यह भी फील्ड बनी है और current फील्ड का opposite मूव कर रहे है और इस स्पीड से मूव कर रहे है यानिके charges और charges पूरे हैं बस एक जैसी रोकते हो तो उनकी सिर्फ train रोक जाती है जैसी train शुरू होती है फिर डबे चलना शुरू हो जाता है तो यह वाला scene आपके जहन मेरे अगर इसमें क्यों confusion ना तो comment में बताएं वीडियो अच्छी लगी लाइक करें और share करें और subscribe करें thanks for watching